Jhalak Dikhhla Jaa. इस बार का Jhalak Dikhhla Jaa थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल हो गया है दोस्तों, क्योंकि जब इन लोगों ने शिव ठाकरे को इविक्ट किया और वो भी पब्लिक के वोट्स की वजह से किया, इस पर दोस्तों कई लोगों को सोशल मीडिया पे ये बात हजम नहीं हो पाई है कि शिव ठाकरे जो कि बिग बॉस में इतना आगे तक था, बिग बॉस मराठी जीता है, तो स्टिल उसकी ऑडियंस इतनी कम कैसे हो सकती है। खैर वैसे आपको बता दूं दोस्तों तो एक बहुत बड़ी अपडेट आई है कि शिव ने एक बड़ा कदम उठाया है। साथ ही साथ आप लोगों को बताना चाहता हूं दोस्तों तो इविक्शन के बाद शिव डिसअपॉइंटेड है। आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana, सब्सक्राइब करें। मेरा दूसरा चैनल राहुल भोज कॉमेडी है, कमेंट सेक्शन में लिंक मैंने पेस्ट कर दिया है, तो सब्सक्राइब करना अनिवार्य है, इसे भी सब्सक्राइब करें। अब दोस्तों Jhalak Dikhhla Jaa की ये रिपोर्ट आई है बॉलीवुड लाइफ की, जहां पे इस बात का बड़ा खुलासा फ्रॉम इंटरनल सोर्स किया गया है कि shoaib ibrahim Manisha की हार की अगर बात की जाए कि, के की वजह से जो हारे हैं शिव ठाकरे, इस पर शिव बहुत अपसेट है। उन्होंने सोनी को इनफैक्ट जो है you know unfollow भी कर दिया है। आप लोगों को बताना चाहता हूं दोस्तों तो यहां पर ये बात सामने आई है, ये बहुत ही क्लोज सोर्स है फिल्मी बीट के, जहां पे शिव जो है वो इविक्शन के बाद काफी ज्यादा अपसेट है, डिसअपॉइंटेड है रिजल्ट से, और उसको बहुत दुख है इस बात का कि उसके साथ इतना बड़ा हादसा हो गया। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बता दूं तो इन सोर्स ने ये भी कहा है, एग्जैक्ट बातें मैं बताता हूं कि उन्होंने कहा है कि जो कंपटीशन था आ, वो कंपटीशन यही था कि शिव जो है वो जीत सकता था। इतनी सारी अप्स एंड डाउन के बाद उसकी जर्नी हुई, स्टिल वो हार्ट ब्रोकन है, डिसअपॉइंटेड है। सोर्स यहाँ पे ये भी ऐड करते हैं कि आ, बहुत कम सेलिब्रिटीज हैं आ, जो कि you know part थे इन बड़े आइकॉनिक शोज के, जैसे कि बिग बॉस 16, खतरों के खिलाड़ी 13 और Jhalak Dikhhla Jaa 11। स्टिल शिव की जर्नी जो है वो अधूरी रह गई। और स्पेशली इस बात का गम है कि Manisha और shoaib जो है you know इस तरीके से आगे चले गए। खैर वैसे आपको बता दूं तो Manisha को बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, Manisha is doing so good, उसको मार्क्स अच्छे मिल रहे हैं, Manisha अच्छी कॉमेडी करती है, Manisha को डांस अच्छा कर लेती है, Jhalak Dikhhla Jaa के और क्या चाहिए, राइट। अभी रिसेंटली उसका जो परफॉर्मेंस था जो उसमें मैया मैया में किया था, उसने जबरदस्त किया था वो, जिसपे अरशद वारसी ने उनकी काफी ज्यादा तारीफें करी थी और टोटल उनको 25 मार्क्स मिले थे आउट ऑफ 30। दोस्तों आपको क्या है कहना है इस बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलता हूं, अपना ख्याल रखें।